dictation start होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट।
वसंत से ही वर्ष का आरंभ होता है। वसंत ऋतु को ऋतुराज भी कहते हैं। इस ऋतु में न अधिक सर्दी होती है और न गर्मी। शिशिर के बीत जाने के बाद प्रकृति का एक प्रकार से पुनर्जन्म सा होता है। वृक्ष पतझड़ में अपने पत्तों का त्याग करते हैं। उसके पुण्य फल स्वरूप वे वसंत में नवीन कोपलें धारण कर पुष्पों और मंजरियों से विभूषित हो जाते हैं। ये पुष्प और मंजरियाँ केवल शोभा के ही साधन नहीं होते, वरन इनमें भावी फलों की सुभाषा भी रहती है। इस प्रकार इस ऋतु में सौंदर्य और उपयोगिता का एक अपूर्व आनंदमय समन्वय हो जाता है। इसमें प्रकृति अपना नवीन कलेवर धारण कर लेती है। चारों ओर नवीन जीवन का संचार सा दिखाई देने लगता है। चारों ओर अपूर्व शोभा की सामग्री दिखाई पड़ती है। बढ़ती हुई लताएँ बड़े बड़े पेड़ों का आश्रय ले आनंद से लहराने लगती हैं। वसंत ऋतु का प्रकृति हर्षोल्लास मानव हृदय पर अपना प्रभाव डाले बिना नहीं रहता। शीत और उष्ण की समता के कारण मनुष्य में अपूर्व स्फूर्ति आ जाती है, जो प्रकृति की तात्कालीन स्फूर्ति के अनुरूप होती है और प्रकृति का एक प्रकार से तादात्म्य हो जाता है। सारी प्रकृति और मानव समाज में उत्साह का भाव व्याप्त हो जाता है। मनुष्य अपने उत्साह में नाना प्रकार के खेल कूद करता है, जो होली के अवसर पर अपने पूर्ण विकास को पहुँच जाते हैं। प्राचीन काल में होली का उत्सव वसंतोत्सव के नाम से ही प्रख्यात था। इसमें नाना प्रकार के नाच गान होते थे और नए नए नाटक भी खेले जाते थे। यह समय काव्यादि के लिए बड़ा उपयोगी समझा जाता है और इसलिए वसंत पंचमी पर सरस्वती पूजा हुआ करती थी। बंगाल में यह सरस्वती पूजा अब भी बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है। वसंत ऋतु का नाम कुसुमाकर भी है।
प्रकृति के पुष्पित होने के साथ साथ इस ऋतु की अलौकिक शक्ति से सब चीज़ें कुछ का कुछ रूप धारण कर लेती हैं और उनके साथ हमारा मन भी कुछ और ही हो जाता है। वसंत ऋतु के बाद सूर्य बिल्कुल उत्तरायण हो जाता है। इस कारण भीषण गर्मी पड़ती है। उस समय पृथ्वी जलने लगती है, पेड़ पौधे झुलस जाते हैं, पशु पक्षी आदि सब चराचर व्याकुल हो जाते हैं। गर्मी की भीषणता से नदी नाले, झील पोखरे और समुद्र सूखने लगते हैं। यही जल वाष्प का रूप धारण कर आकाश में उड़ जाता है और फिर ठंडक मिलने से यह वाष्प बादल बनकर मेह के रूप में बरसने लगता है। जब नीले नीले मेघ गर्जन तर्जन करते हुए अपने जीवन द्वारा सब और जीवन शब्द का जल अर्थ सार्थक हो, इस समय समुद्र से वार्षिकी मानसून उठता है। यह मेघरेखा उत्तर की ओर बढ़ने लगती है और हिमालय पर्वत से टकरा कर बरस जाती है। उस समय पहाड़ों की बड़ी मनोहारिणी शोभा होती है। बादल मनुष्यों के बीच में भेड़ बकरी के समान चलते हुए दिखाई पड़ते हैं और पत्थरों से टकरा कर जल के रूप में बरस जाते हैं। इन चार महीनों में खूब मूसलाधार वर्षा होती है। कभी कभी अनेक दिनों तक मेह की झड़ी सी लगी रहती है। दिन भी रात्रि के समान दिखने लगता है। सूर्य के दर्शन दुर्लभ हो जाते हैं। समस्त पृथ्वी जलमग्न हो जाती है और ऐसा प्रतीत होता है कि समुद्र में बाढ़ हो गई हो। वर्षा के बाद नील गगन मंडल में इंद्रधनुष की छटा बड़ी सुंदर दिखाई पड़ती है। पानी पड़ने के कारण चारों ओर हरियाली छा जाती है। तरह तरह के नए पौधे उगते हैं। वृक्षों और लताओं की बहार बड़ी सुखद और मनोहरणी होती है। बागों, खेतों और हरे भरे मैदानों की अपूर्व छटा देखने को मिलती है। काले काले फलों से लदे हुए जामुन के पेड़, मीठे रस भरे हरे पीले फलों के भार से झुके हुए आम के वृक्ष तथा नींबू और करौंदे की खुशबूदार झाड़ियाँ बड़ी भली प्रतीत होती हैं। ये सब वृक्ष लताएँ और झाड़ियाँ पक्षियों के कलरव से सजीव हो जाती हैं। घनानंदी मयूर की मेहू मेहू, स्वाति बिंदु के अनन्य प्रेमी पीपीहे की पीहू पीहू की पुकार और आम के वृक्षों पर बैठने वाले कोकिल की कुहू कुहू ध्वनि अपूर्व संगीत उत्पन्न कर देती है। आकाश में बगुलों की पंक्तियाँ बिना द्वार के तोरण सी जान पड़ती हैं। पृथ्वी पर वीर वधूटियाँ बिखरे हुए माणिक खंडों की भांति दिखाई पड़ती हैं। पावस की रात का दृश्य बड़ा डरावना होता है। रात घोर अंधेरी होती है। झींगुरों की झनकार और मेंढकों की टरटर कानों को फाड़े डालती है। बीच बीच में बिजली की कड़क दिल को दहला देती है और उसकी चमक आँखों को चौंधिया देती है। मेघों का गर्जन तोप के धड़ाके के सदृश प्रतीत होता है। बड़े वेग से बहती हुई अपने किनारे को काटती और वृक्ष समूह को उखाड़ती हुई नदियाँ बड़ा भीषण शब्द करती है। मनुष्य समाज को वर्षा ऋतु से अनेक लाभ हैं। कहीं कहीं वर्षा के पानी को बाँध इत्यादि से रोककर उपयुक्त लाभ उठाया जाता है। मारवाड़ प्रभृति स्थानों में इस पानी को इकट्ठा कर पीने के काम में लाते हैं। गर्मी के भीषण ताप से लोगों में जो सुस्ती समा जाती है, वह वर्षा के आगमन से दूर हो जाती है। वर्षा के मनोरम दृश्य मन पर अच्छा प्रभाव उत्पन्न करते हैं। यद्यपि वर्षा ऋतु हमारे लिए बड़ी उपयोगी है। इस समय वायु के प्रकोप से हैजा, मलेरिया, मौसमी बुखार आदि भयंकर रोग पैदा हानि होते हैं, जिनमें अनेकों मनुष्य काल कवलित हो जाते हैं। कभी कभी भीषण वर्षा से बाढ़ आ जाती है और गाँव, घर और चौपाए बह जाते हैं, सड़कें कट जाती हैं, रेलों के पुल टूट जाते हैं और बहुत सा कार्य स्थगित हो जाता है। कभी अत्यंत वर्षा से खेती मारी जाती है, मकान गिर पड़ते हैं। बिजली के प्रकोप से कभी कभी अनेक मनुष्य की अकाल मृत्यु हो जाती है। सड़कों पर जल और कीचड़ होने के कारण घर से बाहर निकलना या एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना बड़ा कठिन हो जाता है। खेल कूद के लिए भी समय कम मिलता है। रात को डांस और मच्छरों के मारे नींद नहीं आती। सच यह है कि जहाँ वर्षा से सुख है, वहाँ दुख भी है। निर्दोषता कहीं नहीं मिलती। फुल स्टॉप समाप्त।